हाई गाईज वेल्कम बैक प्यों यूटूब चैनल डॉग लगर रीवा दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना पुसंदीदा चैनल डॉग लगर रीवा मैं हूँ रभी आई ये वीडियो शुरू करते हैं अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लेट को लगर बटन को दबागे सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटे को बजा दीजिए फ्री में लेटे इस्टेग में वीडियो सबसे पहले दिखना को कैसे यार भाईयो मस्क रहना खुस रहना और अपने अपने में तो इसलिए आज में आपको क्लियरली जानकारी देने वालों होगे तो प्लीज वीडियो को सुरु से लेकर राश तक जिरूर देखें ताकि किसी भी इसकतार की जानकारी आप दिरी नहीं रहे तो डॉक डिवार्मिंग आपको करनी कभ है ये जान लेते हैं डॉक डिव दोस्तों को सुरु से लेकर लाश तक जरूर देखेगा और दोस्तों अगर आप एंपी की लोकेशन में रहते हो और अगर आप अपना डॉक सेल या पर्चेश करना चाहते हो तो प्लीज मेरे वाट्सप नमबर 870514703 पर कॉंटेक्ट करें इसमें स्प्री आउफ कॉस्ट आपको इसमें डॉक्त दरवाना है पोश्ट करवाना है तो आप बिल्कुल मुझे वाट्सप कर सकते हैं दोस्तों आपको जो डिवार्मिंग का सेडूल है और कौन कौन सी आपको दबा यूज करनी है उसको मैं आपको बता देता हूं तो आज मैं दो प्रगार की दबा पहले जो हमारी जिरप है लेप्यूट फार्म में जो है तो वह हमारी डॉंटल पपी इसको आप मार्केट से पर्चेश कर सकते हैं 185 पर 10 ml मिलता है ये तो इसको आप ले सकते हैं और पपी जो है आपका वन मंत से लेके 6 मंत तक आपको ये जो देना है आपको तो 1 ml पर 1-1 मंत के गैप में आपको डिवार्मी करना है जैसे कि आप पहले महिने में आपने ले दिया उसको ठीक है थिक है 1 kg बाड़ी वेट था तो 1 ml आप दे दिये थिर अगले महिने पे आप सेकेंड महिना जो है उसका सरी सकंड मंत उसमें आपको अगर 2 kg है हा ना तो आप 2 ml दे कि इसी प्रगार का जितना body weight होता जाए आपको अपना ml आप करते जाएए पर ml पर body weight के देना है 1kg है तो 1 ml 2kg है तो 2 ml और यह schedule रखना है आपको यह six month तक आपको month by month करना है सिक्स मन्त तक आपको हर महीने डिवारी करनी है अपने डॉग की उसके बाद में फिर जब सिक्स मन्त पूरा हो जाए तो सिक्स मन्त के बाद फिर आप ख कर सकते हैं पाइप मलंत पर अक बार प्रेस क्ति हैं तो उसमें भी आप अगर डॉग आपका टैबलेट नहीं खाता है तो उसमें भी आप लिक्विट फार्म यूज कर सकते हैं लेकिन वहां तो मैं रिक्विंट करूंगा कि अगर सेमी अडल्ट हो गया है आपका डॉग तो आप वहां के लिए एजी पेट दबा का यूज करिए इजी पेट दबा का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इंटास कंपनी की टैबलेट है वो तो उसको आप बिल्कुल ट्राइ कर सकते हैं उसकी भी लिंक में दे दूंगा डिस्कुर्शन बॉक्स में आप वहां से पर्टेश कर सकते हैं तो इजी पेट बहुत ही अच्छी और यह देना आपको है तो रात के समय जब आपका पपी बाहर जाता है खाना ना फीना जब खा लेता है रात में और उसके बाद जब वो फ्रेस होने जाता है और उसको दबा दीजिए चाहे वो सिरप हो और चाहे वो टैबलेट फांपे है लेकिन अगर आपका डॉग टैबलेट जो है आपकी एजी पे तो आप हाफ कर लिजे तोड़के और हाफ उसको टैबलेट आप 5 kg पे हाफ टैबलेट दे सकते हैं तो आप हाफ टैबलेट 5 kg पे दे सकते हैं तो आज के लिए यह थी डिवार्मिंग की जानकारी आपको किसी प्रगार का कंशुजन नहीं हो गए इसमें आपके जो भी सुझाओं है आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूस सकते हैं बता सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही जल मिलते हैं आप टैगले वीडियो के